दोस्तों, क्या आप लोगों ने घर के एलपीजी सिलेंडर में ये नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स को नोटिस किया है? कभी सोचा है कि ये लेखा जोखा किसे इंडिकेट करता है? दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि सिलेंडर लेते समय इस संख्या को ज़रूर चेक करनी चाहिए। चलिए समझते हैं क्या है ये। अगर आपके सिलेंडर में बी थर्टीन लिखा है, इसका मतलब होता है कि आपका ये सिलेंडर की प्रेशर टेस्ट 2013 में ड्यू था और 20 साल का सेकेंड क्वार्टर को इंडिकेट करता है। ऐसे केसेस में आपको तुरंत सिलेंडर को वापस करनी चाहिए और दूसरी सिलेंडर लेनी चाहिए। अक्सर ऐसा होता नहीं है, मगर आपके सेफ्टी के लिए एक बार चेक कर लेनी चाहिए। आपको महीने का इंडिकेशन बस ए बी सी डी होगा। ए मतलब फर्स्ट क्वार्टर यानी जनवरी फरवरी मार्च, बी मतलब सेकेंड क्वार्टर यानी अप्रैल मई जून, सी मतलब थर्ड क्वार्टर यानी जुलाई अगस्त सितंबर और डी मतलब लास्ट क्वार्टर यानी अक्टूबर नवंबर दिसंबर। नॉर्म्स के हिसाब से एलपीजी सिलेंडर्स की पाँच साल में एक बार प्रेशर टेस्ट होती है और अगर एक न्यू सिलेंडर बनता है तो पहले दस साल वैलिड होता है और फिर पाँच पाँच साल में प्रेशर टेस्ट होती है। जैसे किसी सिलेंडर में ए थर्टी लिखा है तो समझिए कि ये सिलेंडर 2020 का बना है और इसका पहला प्रेशर टेस्ट 2030 में ड्यू है। दोस्तों, आशा करता हूं कि आप लोग नेक्स्ट टाइम सिलेंडर लेते समय इस मार्किंग को ज़रूर चेक करोगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो ज़रूर शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही रोचक तथ्यों के लिए जुड़े रहे। जय हिंद।